दलजीत कौर और निखिल पटिल की शादी में दरार किसी से छिपी नहीं है, अलग होने के बाद भी दोनों एक दूसरे पर आरूप लगा रहे हैं। एक फैन के सवाल पर दलजीत कौर ने कहा, मेरे मन में दो सवाल है, पहला, अगर वो आज जो कुछ भी कर रहा है, उसमें वो पहले से ही खुश था, तो उसने मुझसे शादी क्यों की, शायद तब उन्हें इस तरह की पबलिसिटी नहीं मिली थी, दूसरा, जो लोग बोलते ह हैं कि एक लड़की ही लड़की की जिन्दगी बरबाद करती है, सही बोलते हैं, जब पती-पत्नी के बीच कोई समस्या चल रही हो, तब वो वैसे भी एक दूसरे के बारे में कुछ अच्छा नहीं कहेंगे, ऐसे में किसी तीसरे इंसान को वो जगा नहीं भरनी चाहिए, ये नैतिक रूप से गलत है, दलजीत ने निखिल की कथित गर्फेंड पर शादी शुदा होने और फिर भी उनके शादी को बरबाद करने का आरूप लगाया, वो कहती हैं, आप खुद शादी शुदा हो, पती है, दो बच्चे हैं, और किसी और के पती का खालिपन भर रह हो, क्यों, ये सवाल मेरे दिल में पूरी जिन्दगी रहेगा, मुझे नहीं लगता कि वो जो कर रही है, उसे करने की जरूरत है, क्या पता, होगा उनका कोई कारण शायद, वहीं जब एक यूजर ने दलजीत से पूछा कि क्या उन्होंने सफीना नजर से बात की, तो इसक अब एकसेप्टेट होगा, मुझे नहीं पता, ये बहुत दुख की बात है, अब मैं नहीं रोंगी। उनके दिल में एक टीस की तरह था, और उनकी शादी के दिन की ये यादें, उनकी आखों के सामने घूम गई, लेकिन सोफा उनके प्यार का प्रतीक था, और वो किसी तरह इसके लिए मान गई। आपको निखिल और दलजीत में से कौन सही लगता है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही और वीडियोज के लिए आप नारी के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब, फेस्बुक पर लाइक और इंस्टा पर फॉलो करना ना भूलें। आपको यूलें। आपको यूलें।